चलिए अगली खबर करूख करेंगे, इस वक्त की अगली खबर राज़ानी भुपाल से ही हमें मिल रही है मौसम विभाग ने पांच जिलो में रैड अलर ज्वारी किया है जाबूआ धार रतलाम समेत पांच जिलो में भारी बारिश का अलर ज्वारी किया गया है मौसम विभाग ने पूर्वी मद्ध प्रदेश में भारी बारिश की चिताब नेती है रतलाम धाज आगवा अली राजपुल खरगौन में भारी बारिश हो सकती है विदीशा रायसेन भुपाल सीहौन राजगड में हलकी बारिश की संभाबना है खंडबा, होशंगाबाद, हर्दा, वैटूल में भी हलकी बारिश की संभाबना जताए ज़ा रही है और इसी खबर पर जदुजानकारी के साथ हमारे विश्यी संभादाता आशिश मंगल सुनी जे हमारे साथ जुड़े हुए है आशिश जी मौसम विभाग ने पांच जलो में रेड अलर्ट जारी किया है साथ ही भारी वारिश की चिताबनी भी यहाँ पर दी है कई जलो में पूर्वी मधप्रदेश में जी आशिश जी क्या आपको हमारी आवाज मिल पा रहे है देखें पूर्व मधप्रदेश में मौसम विभाग ने पांच जलो में रेड अलर्ट जारी किया है आम तोर पर मौसम विभाग रेड अलर्ट सब जारी चारता है सब भारी बारिस का अनुमान हो और निचली बस्तियों में पानी भरने की संभावना हो ऐसे इसकती में मौसम विभाग एतियाज के तोर पर रेड अलर्ट जारी करता है और इसके बाद प्रशासन के तमाम अधिकारियों को NDRF और LDRF की कीम को तेनाब किया जाता है कि अभी इस तरह की परिस्तिती बने तो तुरंत बचाव कारिय किया जा सके मौसम विभाग ने पुरवी मदब्रदेश में भारी बारिस की सेतावनी दी है झास तुर पर गुरुवी मदब्रदेश के अलग अलग हिस्सों में जो भारी बारिस होने की संभावना है इनके अलावा रतलामदार जहाभूआ, अलीराजपूर और खरगोन में भारी बारिस हो सकती है क्योंकि ये मद्वर्देश का इसा जो दक्षिन पर्शे में गुजरात से सटा हुआ है और गुजरात में सामान में से ज्यादा बारिश हो चुकी है ऐसे में ट्रफ लाइन के बाद उसके नीचले हिस्से में खास तोर पर बारिश देखने को मिलती है अपनी तक अमूमन पिछले तीन से चार दिनों में देखने में आया है विदिशा, राहिसन, भोपाल, सीहोर और राजगर में हलकी बारिश होने की संबाबना जिता ही जा रही है खंडवा, हुशंगावा, धर्दा और बेतुल में भी हलकी बारिश के बाद मालवा में भारिश जब हुई थी तो पूर्वी ठेटर में मानसुन एक्टिव हो गया था जी, आशिर जी आप बनेरी हमारे साथ मैं लोटूंगी आपके पास तो बलकुल मौसम वभाग ने पाँच जलू के लिए रेड अलर्ट ज़ारी किया है करता है